किसान विरों इस समय धान की फसल पकने में अभी 15-20 दिन लगेंगे मगर फिर भी हॉपर का अटैक काफी ज़र देखने को मिल रहा है तो फिर इस कंडिशन पर हमें कॉंटेक्ट बेस इंसेक्टी सेट का प्रियोग करना ही चाहिए क्योंकि इस समय कोई भी सिस्टमिक दवा हॉपर को कंट्रोल करने में इतनी ज़्यादे फैक्टी तरीके से काम नहीं करेगी और अगर हॉपर का अटैक इस समय बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फिर यह हमारी फसल की 5-6 कंट्रोल की पैदावर कम कर सकता है जिससे बाद में हमारी फसल सूक के गिरने लगती है क्योंकि अगर हॉपर फसल की निचली सते से अटैक करना शुरू कर देता है बगर रेत में मिला कर चिड़काव करने का सबसे बेस्ट आप्शन रहता है क्योंकि रेत के साथ ये दवा एकदम जड़ों के पास चली जाती है जिससे बाद में ये दवा धीरे धीरे गैस के दवारा हॉपर पर तुरूंत असर करने लगती है और हॉपर अदमरे से ब्योशो कर गिर जाते हैं और वहीं पर मर जाते हैं और अगर बीपीमसी का सप्रे करना हो तो इसकी सप्रे में मातरा लेनी है 200-300 ml प्रतिये कड़ और अगर रेत में मिला कर डालना है तो 10-12 kg रेत लेनी है तो उसमें इसकी मातरा रहेगी 500 ml प्रतिये कड़ और यह बीपीमसी कंटेक्ट प्लस वेपर बेस दवा है मतलब हॉपर इसका संपर्क में आते ही तुरंत खतम हो जाते हैं और इसमें जो टेक्निका लाता है वो है फिनोबो कार बीपीमसी 50% EC फॉर्मलेशन और किसान विरों इसका सबसे बड़ी रिजल्ट तब मिलता है जब धान के एक पौदे में 10-15 भूरे कुदने वाले महाउ दिखाई दें तो इसका रिजल्ट बहुती बड़ी देखने को मिलता है और इसका रिजल्ट 8-10 दिन तक खेद में बना रहता है और इसके लावा इस BPMC का प्रियोग दूसरी सिस्टमिक दवाओं के साथ मला कर भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो किसान विरों ये एक छोटा सा वीडियो है कि इस समय भी अगर BPMC का प्रियोग नहीं करा बाकी BPMC का डेटेल विडियो भी बनाया है आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हो धन्यवाद